बाइवेट कम्पेडी द्वारा हो रहा है गरीबों के साथ में भाड़े नुक्सान भारत से अने वाले लोग बूट सूट में आ करके पूरे गोटाले ब्लOक में हर गाओं में भीनाओं में युजनाज़ी बात करके लोगों को जहां पर पुरानी टॉकेच की सामने भाड़े से रख लिया गया हॉल वहाँ पर हर सब्ता में दो मिटेंगे करवाते हैं और जिसे मीटिंग में अनपर लोगों को भी बुलाते हैं और एक सो पचासे दो सब्सक्राइब वहाँ पुला कर उसे हाल में बैटने के लिए 30 रुपए इंटरेफिस के नाम पर लिया जाता है जब एक इनसान के पास से 30 रुपए लिया जाता है तो समझते हैं कि कितना पैसा होता होगा और जो मीटिंग में बैट गया उनके सब्ता भर में आपकाते हैं 27,000 रुपए का शेक साथ दिन में आएगा ऐसा बात कर जो मीटिंग में बैठे गरीब लोग अनपर लोग जिसको अपना नाम लिखने तक नहीं आता उन लोगों के पास में से 12,24 गंट में 8,000 लूटा जाता है और वह अनपर लोग साथ दिन के चकर में पैसा आएगा 57,000 एसा सुन कर उनकी जवरात बगरा किसी रखकर गिरवी रखकर 8,000 रुपए लोग लोट लेते हैं देखते हैं कि 7 दिन तो ठीक है दो दो महीने होने जा रहे हैं फिर भी कोई किसी का शेक नहीं आ रहा है हमारे आँखों के सामने ये खबरे मिलने पर अफसोस होता है घाटोल ब्लॉक में सभी से मिराग रहे है कि ऐसी कंपनी को यहां से रवाना कर दें क्योंकि एक गरीब इंसान के पास में खाने के लिए अनाज रही है सुबह में काम पर जाता है और मेहनत करता है शाम को घर वापस आता है तब जाकर उनको दो वक्त की रोटी आधी अधूरी मिल पाती है इससे हुए ग्रामिट परिशान जिस अधिकारियों से निवेदन है कि जिन हमारे समाच के लोगों को लूटा जा रहा है इसलिए जल्दी से जल्दी ये कंपनी बंद करवाएं झाल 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 झाल